राजधानी के हरमाड़ा थाना इलाके के दिल्ली Ajmer हाईवे पर तपस्वी बाबा के आश्रम के पास एक बड़ा हादसा हो गया। यहां सवारियों से भरी तेज रफ्तार पिकअप बेकाबू होकर पलट गई। इस हादसे में 2 दर्जन से भी अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं जानकारी के मुताबिक पिकअप चंदवाजी से Jaipur जा रही थी और तभी अचानक आगे का टायर फट गया और पिकअप बेकाबू होकर पलट गई। इस घटना के बाद मौके पर हड़कंप मच गया और वहीं मामले की सूचना पर हरमाड़ा थाना पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को एम्बुलेंस की सहायता से कांवटिया अस्पताल पहुंचाया गया, जहां घायलों का उपचार अभी जारी है। आपको बता दें कि हरमाड़ा में बेकाबू होकर एक पिकअप पलट गई, जिसके बाद इस हादसे में 2 दर्जन से भी अधिक व्यक्ति घायल हो गए। पिकअप में चलती गाड़ी से टायर पर फट गया, जिसकी वजह से यह हादसा हुआ, लेकिन गनीमत ये रही कि इस हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई। वहीं मौके पर हरमाड़ा थाना पुलिस पहुंची और एम्बुलेंस की सहायता से सभी घायलों को कांवटिया अस्पताल में पहुंचाया और साथ ही पिकअप को हाईवे से हटाकर यातायात को सुचारू रूप से शुरू करवाया गया। इस पूरे हादसे में 2 दर्जन से भी अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। चलती गाड़ी का टायर फट जाने से यह हादसा घटित हुआ, लेकिन समय रहते पुलिस मौके पर पहुंची और सभी घायलों को कांवटिया अस्पताल में भर्ती करवाया गया और अब सभी घायलों का उपचार जारी है। यह हादसा उस समय हुआ जब यह पिकअप Jaipur की तरफ जा रही थी। चलती गाड़ी का टायर फट जाने से बेकाबू होकर ये गाड़ी पलट गई, जिसके बाद यह हादसा हुआ। इस हादसे में 2 दर्जन से भी अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों ने हरमाड़ा थाना पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद हरमाड़ा थाना पुलिस मौके पर पहुंची। एम्बुलेंस की सहायता से सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया और साथ ही पिकअप को क्रेन की सहायता से हाईवे से हटवाकर यातायात को सुचारू रूप से शुरू करवाया गया।